बिजेपी का एक ही नारा है अब की बार मोधी सरकार और हर गरीब आदमी बेरोजगार अश्रफ है वो यहां पर खड़े हुए है अश्रफ की दुकान है जहां पर यह बुल्डोजर चला रहा है तो फिल्हाल यहां पर गिम्पुए चला रहा है और विशेष अतिक्रमन हटाऊ ड्राइव एमसीडी की चल रही है दक्षणी दिल्ली में और आपको बता दें कि संगम विहार के इलाके में यह यह शूटिंग रेंज है और उसके आसपस यहां पर दुकाने हैं जूस की दुकान रेडी पट्रिया है जिनको हटाए जा रहा है और यह एमसीडी के ट्रक हैं जिसको यह ल कितने दिन से लगा रहे थे अपने मेरा जनम भी निवत में फादर लगा रहे थे तो आप लोग कुछ पैसे देती हमें कुछ दिन पर पहले पर्ची दी थी बोला तो जब तक दूसरी जिगह नहीं मिलेगी तब तक यहीं पे लिए अश्रफ देखे अश्रफ के हाथ का अश्रफ घबरा रहे हो और अश्रफ यह बताई जब आपके पास यह पर्ची है तो यह कैसे हटा रहे हैं यह देखे पंजी के लिए पाफ्ती रशीद यह हमें दी गई थी बोला तो जब तक दूसरी जिगह नहीं देंगे पूदी देंगे तब तब तक यहीं पे लगाव अश्रफ देखे घबरा करके कांप रहे हैं इनकी यह दुकान थी 28 साल से अश्रफ तुमारी उम्र कितनी है सर अमारी होगे 20 साल होगी 20 साल यानि जब पैदा बिन हो यह तब से इनके बाप यहां पर दुकान लगा थे लेकिन आप यहां से यह दुकान हटा ली गई है तो यह जो MCD के बुल्डोजर हैं यह चीजे हैं यह गरीबों पर चलती हैं ठीक है अवैद हैं लेकिन दिल्ली में और भी बड़ी रईसों की कॉलोनिया है जहां पर अतिक्रमण है पार्किंग के नाम पर और दूसरी चीजों के नाम पर अतिक्रमण है लेकिन वहां पर MCD के य पूर्वन उनके रिष्टे बड़े लोगों से एंक अधिकारियों को जाता है और यह जो अत्रिकर्म वाली ड्राइब है वो रुख जाते हैं बिएट वाले पैसे लेके जाते हैं इंक्रोच्मेंट यह लोग खुद करवाते हैं ठीक है और अब क्या हाल है नाम क्या आपका विवेक विवेक कितना बड़ा अतिकर्म लाइए इससे जाम लग रहा था इसकी दुकान से क्या पब्लिक को नुक्सान आ रहा था सब चलान की रसी दिखा रहे हैं और यह लोग कब से लगा रहे था आप यहां पर लॉक्डाउन की मार पड़ी कोरोना की मान पड़ी यहां पर यहां पर यहां पर 20 से 25 साल से यहां पर दुकाने लगाई जा रही थी तो यह अश्रफ की दुकाने जो जूस है जूस है और यह जो कुछ बचा कुछ है उसको अभी बोरी में समेटा है अश्रफ ने हम जो यहां पर अधिकारी हैं उनसे बात करेंगे जो चेर्मेन उनसे बात करेंगे और पूछेंगे कि यह जो अंदोलन चला रही से नुकसान गरीबों का हो रहा है कि नहीं हो रहा है मैं राजपार सिंग चेर्मेन सेंटल जौन दक्षणी दिल्ली नगरी नहीं इनकी रोजी रोटी से हमें कोई इनकी दुश्मनी नहीं है इन गरीब आदमियों को तो व्यवस्तत करके जो डारेक्शन है दिली हाई कोड की उसके माध्यम से इनको स्ट्रीट वाइंडर्स को टाउन वेंडी कमेटी के माध्यम से दुखाने अलॉट करने का पहले देदेनी चाहिए फिर रटानी चाहिए यह तो रोट ब्लॉक कर रखे हैं वो तुसके लिए 25 साल से कुछ नहीं है ऐसा तो लोगों का कहना है लेकिन लगवाता कौन है इनको लगवाई किसने है यह ज़रूरत आदमी की लगाती है समय आदमी का लगाता है अच्छा बुरा समय सब के बाद आता है यह तो आज की बात कर रहे हैं इसका एलेक्शन से ना देखें इसको देखें लोगों की सुईधा से बहुत बताईए दिल्ली शहर में या दक्ष्णी दिल्ली में भी बहुत सारे अमीरों की बस्तिया है जहां पर पारकिंग के नाम पर शेड निकाल लिए जाते हैं बड़ आपको जो रोड में दिया है वह इसका न्यूफ्रेंट्स कॉलनी भी दिया है ऐसा नहीं है कि पिक और चूज की पॉलिटिक्स कर रहे हैं हम लोग लोगों को सेवा और दोनों देना चाहिए उनके लिए उनके लिए अल्रेटी में जो लोग इन्वाल है उनके साथ तो इंस कोई पैसा नहीं लेता है और बुल्डोजर सब के यहां चलाए जाएंगे फिलहाल यह तस्वीरे बताती हैं कि गरीब आसान है उनके रेडी पंच्रियां हटा देना उन्हें धक्का देक करके निकाल देना और यह वही लोग हैं जो पैदल लॉक्डाउन में अपने गाउं गए पूरोना में सड़कों पर एक-एक की रोटी के लिए तरस्ते रहे और आब जो इनका रोज़गार था उसपर बुल्डोजर चल रहा है क्योंकि आब द्शनी दिली को भी तालिया चाहिए तो तालियां यूगी के बुल्डोजर को मिली शिवराज की बुल्डोजर को म करेंगा